स्टूडेंक के स्टूडेंक भी मेरे टि-डि-टी के स्टूडेंट्स हैं नाइब शिस्टेंट के स्टूडेंट्स सभी के लिए आज होम साइन्स का एक मिस्टलेनीथ प्राक्टिस ंचinky म protective सबी तरह के कोशिन आपको कई तरह के कोशिन आपको आज यहां पर देखने के लिए मिलेंगे and definitely बहुत हेल्प करेंगे okay students तो आज हम कुछ पचास कोशिन्स मतला 50 इंपॉर्डेंट कोशिन्स को सॉल्फ करेंगे एक रिवीजन रहेगा यह क्योंकि हम पढ़ते जा रहे हैं बढ़ हम पिछला ना भूले रिवाइज रखें विक्कुल हमें एक चिक्ची रिवाइज होनी चाहिए तो उसके लिए हम आज एक रिवीजन सिरीज करेंगे तो यह डेफिनिटली आपको बहुत हेल्प करेंगे स्टूडेंट्स तो चलिए फिर स्टार्ट कर लेते हैं सब यह स्टूडेंट्स जो है वो आज आएए फटाफट से लाइव और गूड इवनिंग तो आल उफ यू चार बजे यह क्लास चलता है और मेरा पूरा मतलब एफट रहता है कि मैं आपको डेली चार बजे एक क्लास प्रवाइड करा सकूँ अगर डेली नहीं होता है तो विदिन टू डेस हो जाता है कभी-कभी तबियत खराब होगी थी तो अभी थ्री डेस तक नहीं हुआ था बट कोई बात नहीं अगे हैं तो फिर हम फड़ा फट सी जो है टॉपिक को स्टार्ट कर लेते हैं क्योंकि समय बहुत कीमती है हमें बरवाद नहीं करना चाहिए अपना समय सो लेट्स स्टार्ट टॉपिक ओके ना फ़र्स कोईशन इस पहला कोईशन है आपके स्क्रीन पर आपके सामने आहार नाल ठीक है अलिमेंटरी के नाल की बात हो रही है अंगो द्वरास त्रावित कौन सा रस वसा के पाचन में महतपूर भूमी का निवाता है जब हम अहार नाल की बात करते हैं, मतलब elementary के नाल की बात करते हैं, it means हम digestive system की बात कर रहे हैं. elementary के नाल की जो front opening है, वो क्या है? मैंने आपको बताया था, वो mouth होती है, ठीक है? और जो आपके posterior, posterior मतलब पीछे वाली opening जो होती है, वो आपके एनस होती है, anterior opening मतलब आगे वाली opening कौन सी होती है, आपके mouth होती है, mouth से आपके elementary किनाल स्टार्ट होती है, और last एनस तक जाती है, इसको हम बोलते हैं, closed digestive system या complete digestive system, clear, यह चीज मैंने आपको clear करती है, जब मैंने स्त्रावित करते हैं, आहार नली में, आपके elementary किनाल में बहुत सारी organs होती है, और बहुत सारी glands होती है, ग्रंथियां होती है, जो help करती हैं आपके food को digest करने में, metabolize करने में, absorb करने में, बताइए, जो वसा के पाचन में महतपून भूमी का निभाते हैं, सभी का answers भी आने लगे हैं, बट मैं explain करती हुई चलूंगी, एक एक question को, ताकि आपको revise हो जाए हर चीज, अगनाशय रस या लार, English medium बाले बच्चे बिलकुल परशान नहीं होंगे, मैं एक चीज को आपको हिंदी में बता, वो sorry, English में बताऊंगी, अगनाशय रस मतलब pancreatic juice, अगनाशय इ मैंने आपको सारी GI track पढ़ाई थी, तो GI track में मैंने आपको लेयर बताई थी, कि सबसे innermost layer होती है, mucosa, danfist, submucosa, danfist, serosa, जो outermost layer है, muscular layer होती है, GI track की, जो सबसे बहारी परत होती है, उसका नाम है, serosa, these are the very important point students, जो आपके exams point of view से बहुत important है, especially for PGTs and TGTs and lab assistant, RPST, सभी के लिए, बहुत important है, या पितरस या अगनाशाइरस, पितरस मतलब bile juice, या अगनाशाइरस का मतलब वही हो गया, pancreatic juice, या फिलार hydrochloric, hydrochloric मतलब होती है, HCL, तो इन में से क्या जो है, वसा के पाचन, वसा मतलब fats या लिपिट्स के digestion में help करते हैं, very good, सबका answer एकदम ठीक है option number 3, पितरस और अगनाशाइरस, पितरस क्या करता है, पितरस फाट का emulsification करता है, फाट को emulsify कर देता है, मतलब उसे छोटे छोटे तुकडों में तोड़ देता है, क्यों, क्योंकि फाट गुच्छे के फॉर्म में आते हैं, फाट एकदम आपस में जुड़े हुए होते ह काफी complex structure होता है, तो पितरस ये काम करता है, फिर आपके इस पर अगनाशाइरस से निकलने वाला lipase enzyme काम करता है, और वसा का पाचन करता है, clear है, next question के तरफ चलें student, question number 2, पितरस किसमें बनता है, आपके जो bile juice है, वो कहां बनता है, गुर्दा मतलब kidney, लागरंती मतलब आप के पितरस, question number 2 का answer, फड़ा फड़ से सब लोग comment करिये, मैं live हूँ आपके साथ chat box में, okay, वहां में आपके जो भी doubts है, वो सुन रही हूँ, आप मुझे बता सकते हैं, तो पितरस कहां बनता है, पितरस आपके liver में बनता है, कहां बनता है, और store कहां होता है, आपके पाचन में मदद करती है, लार किसके पाचन में saliva किसके digestion में help करता है, इस्टार्च के, फाइवर के, प्रोटीन के, या फिर आपके वसा के, मताईए, तो लार आपके very good third का हो जाएगा, first, स्टार्च, that is carbohydrates के पाचन में help करता है, clear है, चलिए, next question की तरफ चलते है, students, question number 4 की मुख गुआ में निमन में से किसका पाचन शुरू होता है, मुख गुआ, इसको बकल कैविटी बोलते हैं, आपके, या ओरल कैविटी बोलते हैं, mouth is the interior opening of elementary canal, then इसके अंदर आपके होते हैं, बकल कैविटी, बकल कैविटी have teeth, tongue, salivary glands, ठीक है, बकल कैविटी में इस क्या-क्या होता है, आपके teeth होते हैं, इसके लावा आपके, जो है, tongue होती है, then आपके glands पाए जाती है, salivary glands पाए जाती है, तो इसमें आपके किस का पाच स्टाड रहता है, very good, सबका आंसर एकदम correct है, option number 3, carbohydrates, carbohydrates का पाचन कहां से श्रू हो जाता है, तो मुख से श्रू हो जाता है, clear है, next मैं पूछती हूँ आपसे, fifth question, पेट द्वरा स्त्रावित, पेट मतलब इस्टमक की बात हो रही है, यहां पर आपके, बलगम की भूमिका क् this is mucosa, यह mucosa की ही बात कर रहे है, मैं आपको बताया है, कि mucosa क्या है? एक चिपचिपप अधार्त होता है, जो कि क्या गरता है? directly food के touch में होता है जिससे food क्या हो जाता है numb हो जाता है, soft हो जाता है क्योंकि उसमें mucos मिल जाता है और यह जो mucos है, यह bulgum की तरह ही होता है एक तरीके साफ समय लिए जैसे bulgum आपके जो खाम बगरा में भार आता है इसी type का होता है, यह mucos करने में हेल्प करता है यह भोजन में कीटानुओं को मारने में हेल्प करता है यह प्रोटीन को बचाने में हेल्प करता है म्यूकस कहां है अब जिन्होंने नहीं पड़ा है, वो सुलनी जिए जिन्होंने नहीं पड़ा है, वो मेरा जो भी कुछ है आपके पूरा जो digestive system जिसे आप बोलते हैं, ये कुछ layers में बटा होता है, इसमें तीन layers पाई जाती है, जो सबसे inner most layer होती है, अंदर वाली layer, इसको mucus layer कहते है, food direct जो है, आपके mucus layer की touch में आता है, जो second layer होती है, इसको आपके sub mucosa layer बोलते हैं, sub mucosa layers में आपके जो veins है, जो arteries है, जो तंत्रिकाएं होती है, nerves होती है, वो present होती है, और जो outermost layer होती है, इसको serosa बोलते है, ये muscular layer होती है, muscles की बनी होई होती है, ये आपके, जो वो होता है न, peristalsis movement, like क्रमान कुंचन गती, जो आपके food को pass होने देती है, क्रमान कुंचन गती समझते हैं, मतलब food इस गती के थुरू आगे वड़ता है, क्रमान कुंचन गती like कुछ होती है, मैं कैसे यहाँपर करके बता हूँ, आप समझ सकते हैं, आप जो कैसे आपके मुँ से पहुँच गया, तो GI ट्रैक क्रमान कुंचन गती होती है, उसमें peristalsis movement होता है, उसमें हेल्फ करता है, आपका muscular portion, जो आउटर मोस लेयर होती, इसको सिरोसा बोलते हैं, तो पेट जो बलगम की भूमिका होती है, वो आपके हो जाती है, जिसने वी option number one किया है, very good, पेट की परत की रक्षा, अगर especially आपके पेट या स्टमक में पूछा जाता है, कि मुकोसा लेयर क्या करती है, तो आपके जो स्टमक की लेयर है, उसको रक्षा ब्रदान करती है, किस से रक्षा ब्रदान करती है, SCL से, because पेट में क्या है, SCL है, और SCL क्या हो परत है, मुकोसा लेयर को, मतलब इस्टमक को बिल्कुल ज़ाए कर सकता है, BUT म्युकोसा लेयर क्या करती है, Milk of Magnesia, आपके ऐसको सिक्रीट करती रहती है, म्युकोसा लेयर जिस्से क्या होता है, छार उतपन होता है, और तो अमल जो है, जो स्टमक होता है, स्टमक की वाल पर सबसे लोंगेस्ट जो अंग है वह कौन सा है आपके अगनाशा ही वाहिनी अग्नाव पिजसले ही लुमें नाशे वहाईने मतलब pancreatic duct, छोंटी आथ मतलब small intestine, बनी आथ मतलब large intestine, और grass नली, grass नली is food pipe, grass नली को क्या बोलते हैं आपके food pipe, what is the difference between elementary canal and food canal, what is the difference between, मैंने आपको समझाया है, आहार नली वो होती है, जिसमें आपके भोजन शुरू से लेके अंत तक रहता है, आपने भोजन ingest किया, उसके बाद आपने भोजन को excrete किया एनस के थुरू, तो ये जो पूरी नली थी, जो भोजन मुक से लेकर के आपके एनस तक पहुँचता है, जहां से आप फ्रेश हो जाते हैं जाकर के, उस पूरी नली को आप आहार नाल बोलते हैं, अलिमेंटरी के नाल बोलते हैं, लेकिन भोजन नली केवल और केवल इसोफेगस पाइप को बोलते हैं, जो आपके मुक से भोजन को इस्टमक में लाने का काम करती है, ये नली आपके भोजन नाल और ग्रास नली के नाम से जानी जाती है, तो ये डिफ्रेंस अपना आप क्लियर कर लीजेगा, क्योंकि बहुत सारी बुक में इसको आहार नाल बोल देते हैं भोजन नाल को, जो की गलत है, एकदम गलत है, तो ये आप क्लियर करेंगे, आप बहुत साइन्टिफिक चीज पढ़ रहे हैं, तो साइन्टिफिक लिए उसको क्लियर करते चलेंगे, ठीक है, तो पाचान तंत्र का अगर सबसे लंबा भाग आपस पूछा जाता है, तो आंसर क्या हो जाएगा यह उपर, सभी का अंसर साचुका है, लेकिन मुझे एक्सप्लेइन करते चलना है, हरीके स्टूडेंट को, क्योंकि हरीके स्टूडेंट की अपनी अलग एक कैपसिटी है, जोटी यात, दो चोटी यात, लंबाई कितनी होती है, मीटर्स में, आप इसको मुझे बताएंगे, fit में comment करिए फड़ा-फड़ से answer को मुझे comment करिए fit में और कितनी आपके इसकी लंबाई होती है और meters में इसकी कितनी लंबाई होती है क्योंकि ये सबसे longest part होता है आपके digestion system का और ये question मैंने आपसे अपने community tab पर भी पूछा था तो answer करिए आप लोग मैं आपको लाइफ चैट में ही वहाँ पर आंसर बताऊंगे इसका question number seven पाचन के बाद protein बदल जाता है पाचन के बाद protein मतला digestion के बाद जो proteins आप लेते हैं nutrients जो लेते हैं वो किसमें बदल जाते हैं शरकरा that is sugars, sucrose, sucrose is also sugar मोटी, मोटी मतला fat, then amino acids, amino acids किसमें बदल जाते हैं seventh का answer क्या हो जाएगा सभी का answer एकदम correct आ रहा है तेजी के साथ हो जाएगा four amino acids में आपके proteins बदल जाते हैं बट क्या directly बदल जाते हैं क्या directly आपने protein लिया हो वो पूरा प्रोसेस आप डाइजेशन वाले वीडियो में पढ़ेंगे डाइजेशन एब्सॉप्शन में पढ़ेंगे और जिन्होंने पढ़ा हुआ है उनको अच्छे से मेरे लगता है कि समाझ में आ गया होगा ठीक है अगर मैं यहां पर ये कॉशन पूश्न पूछ लूं आपके पाचन के बाद protein किस में बदलता है यहां पर मैं amino acids लिखती यहां पर मैं लिखती आपके पेट में पाचन के अगर मैं पेट में आपसे बात करूँ पेट में आपके प्रोटीन का पाचन स्टार्ट होता है तता है क्यों क्योंकि मुख में और एसो फेगस में तो किसी का पाचन नहीं होता है प्रोटिन नहीं कोई भी नहीं होता है तो अगर पूछती हूं मैं तो पाचन के बाद प्रोटिन आपके प्टाइट्स में बदल जाते हैं डिरिकली अमीनोस हैं नहीं बदलते आम्यून असेट्स में बदलते हैं वो आपके small intestine में जा करके clear है next question, question number 8 हमारे दैनिक भोजन में जो हम daily diet लेते हैं उसमें fiber की बहुत आवेशक्ता होती है किस के लिए बताईए, fiber fiber की बात कर रहे हैं यहापर यह fiber fiber मतलब ratio, ठीक है जो कि हमें लेना बहुत जरूरी है बहुत जरूरत होती है इसकी क्यों क्योंकि यह अतरिक तो protein प्रदान करता है क्योंकि यह अग्राशा दोरा इस्तरावित insulin को balance करता है जो आपके pancreas है वो insulin को secret करता है उसको balance करता है fiber यह हमारे शरीर को जो अपचिये भोजन है मतलब जो भोजन हमारे शरीर में digest नहीं हो पाता उसको छुटकारा पानी के लिए मदद करता है यह थकान को कम करनी के लिए fiber हमारी बॉड़ी में help करता है हमारी बॉड़ी में fiber किसके लिए help करता है सब का answer ठीक है option number 3 हमारे शरीर में जो अपचिये भोजन है actually यह सारे questions मैंने टेलिग्राम पर भी कराए हुए है जिन बचों नो टेलिग्राम पर नहीं कर पाए है जो नहीं जोइन कर पाए है वो यहां भी इससे कर सकते है ऐसे food materials जो डाइजिस्ट नहीं होते इसके लाबा जो fiber है यह हमारे बॉड़ी में stool को bulk प्रवाइड करता है मतला भार प्रवाइड करता है stool मतला आपकी potty जो है उसको भार प्रवाइड करता है जिससे वो easily हमारे बॉड़ी से निकल जाए खुद fiber भी हमारे बॉड़ी में digest नहीं होता लेकिन ही बहुत important है ऐसे पधारतों का हमारे शरीट से बहार निकलने के लिए जो हमारे शरीर में digest नहीं हो रहे है खाली पड़े है तो उन्हें यह साथ में लेके बहार निकल जाता है और आपको यह कहां से मिलेगा आप हरी पत्तेदार सबजी खाईए like GLVs, green leafy vegetables आप कुकुम्बर खाईए आप केला खाईए जिन में भी fiber भहुत ज़्यादा प्रेजन्ट होता है वो ज़रूर खाने चाहिए और डेली डाइट में शामिल करने चाहिए अब ही हमने बात करी थी आपको पता भी है कहां तो शुरू होता है आपके जिगर, मू, छोटी आथ, पेट जिगर is liver ठीक है? लिवर कोई बोलते है ना जिगर मू, माउथ, छोटी आथ, पेट मतलब इस टमाक तो पेट से पेट से जो है आपके प्रोटीन का पाचन स्टार्ट होता है, सभी का आंसर ठीक है कौशन नमबर 10 का आंसर बताईए लार में युक्त पाचन एंजाइम लार युक्त अमाईले से किसका पाचन शुरू होता है, लार, लार कहां होती है, मूँ मूँ में सलाइवा होती है, सलाइवा से किसका पाचन स्टार्ट होता है, स्टार्ट का पाचन स्टार्ट होता है, स्टार्ट किसमें तूट जाता है, माल्टोस में तूट जाता है, फिर माल्टोस बॉड़ी में जाके किसमें तूटते हैं, ग्लुकोस प्लास ग्लुकोस में माल्टोस जब तूटते हैं तो क्या यूनिट निकलती है आपके ग्लुकोस प्लास ग्लुकोस समझ में आ रहा है न तो यहाँ पर आपके आंसर क्या हो जाएगा very good option number one carbohydrates question number 11 निम्लिकित में से कौन सी कोश का मानव अमाशाई ग्रंथियों में मौजूद होती है इन में से कौन सी cells अगर जिसने भी मेरे से digestive system पढ़ा है तो इसने मेरे से stomach की cells पढ़ी होंगी goblet cells, chief cells, parietal cells, g cells पढ़ी होंगी na mucosar nex cells तो वो इसका अंसर कर पाएगा निम्लिकित में से कौन सी कोश का cells मानव की अमाशाई ग्रंथियों मतलब आपके अमाशाई stomach glands में present होती है stomach में glands होती है आपके जठर ग्रंथि जिसे आप बोलते है और stomach में आपके कौन सी cells प्रेंट होती है वो आप बताएंगे तो options हैं शलेश्मा गले की कोश का है यह गले की नहीं बात कर रहा है यह mucos neck cell की बात कर रहा है मैंने आपको बताया था इस तरी की structure होता है और उसमें जो है अलग-अलग cells present होते हैं यहाँ पर अभी मैं दिखाऊंगी इसका picture दूसरा है आपके पाचा क्या मुख्य कोशिका है पाचा क्या मुख्य कोशिका है मतलब इसको chief cells बोलते है इंगलिश में chief cells chief cells और digestive cells पार्षि केल शेष्मागले की कोशिका है मतलब मुकस नेकसल होती है वह सही मेरे अकॉर्डि जो मैं पडा हो यह सही से पढ़ा है ठीक है क्योंकि आपके PGT में तो पूछा जाता है साफ आपसे PGT में यह पूछी गई है गॉबलेट सेल्स कहा होती है ब्रूनर रगंती कहा होती है पूछ सकने हैं कोई भरोसा थोड़ी है एक्जामनर है और पाचन तो आपके डाइजेशन तो आपके स्लेबस में है जिसने भी आंसे किया है ऑप्शन नमर वन वह बिल्कुल करेक्ट है ठीक है चलिए आप जिनोंने नहीं पढ़ा है वो एक बार जेखेंगे जब हम बात करते हमारे स्टमक के बात करते हैं तो हम ने पढ़ा है कि तीन लेइर होती है हमारे पूरे GI track में mucos लेयर सम्यूककस लिएर तैंसे-रोसा लेयरह कर 거지 है ठीक है कई बार मैं आपको बिता चुकी हूँ जब हम पेट के अंदर आ जाते हैं तो बहुत सारी सेल्स पाई जाती है जो स जो फूड को गीला बनाए रखता है, पूरे जी आई ट्रैक को मॉइस्ट बना के रखता है, नम बना के रखता है, जिससे कि फूड आपका पत्रीला ना हो जाए, कंकर जासा ना हो जाए, नम रहे, क्योंकि अंदर के ओर्गन बहुत सॉफ्ट होते हैं, उसमें बोन्स नहीं ह ठीक है, ञाड तो फ़र सलाईवरी गलंड सेउर्ड करती है, पराइटल सेल्स, मोस्ट इंपोर्टन्ट आप याद रख लीजा इसको, समझ लीजाए जो पराइटल सेल्स होती हैं, जो ऑरंज कल लगी सेल्स नहीं, यह आपके हाइड्रोक्लोरिक एसड पेट में आपके S. शील सेल्स काप के अपराइटल र inhakt ent सेल्स कर पारइटल सेल्स भी बोलते हैं क्या बोलते हैं यह घल advocate 쉬णी में रोटे में मुखिया मुखिया इसली बोलते हैं क्योंकि यह प्रोटीन के पाचन करती है and the pepsin ozen convert into pepsin pepsin ozen पहले निकलता है फिर इस पे SCL work करता है दानी convert होता है pepsin में then फिर pepsin आपके तोड़ता है protein को polypeptides में या peptides में समझ में आ रहा है clear हो रहा है कि नहीं हो रहा है कई बार समझा चुकी हूँ and आपके D cells होती है D cells में आपको बताया था पेट में आपके intrinsic factor निकलता है जो कि आपके vitamin B12 के absorption के लिए बहुत जरूरी होता है vitamin B12 के absorption के लिए intrinsic factor कहां से निकलता है अमाशे के D cells से निकलता है ठीक और last one होती है आपके G cell जो कि आपके yellow color की यह दिख रही है यह G cell इन्हें आपके gastrin बोलता है gastrin या gastric cells बोली आप इसको जो कि क्या करती है इन सब को stimulate करने के लिए यह gastrin निकलता है पहले acid ऐसा secret करता है कि यह सारी cells अपना काम करना शुरूर करने इसके लिए gastrin बहुत जरूरी होता है जैसे ही आप food को देखते हैं आपके food को देखा आपके मुह में saliva आने लगता है तठी है अगर आपने बढ़िया आपने मन पसंद खाना देख लिए आपके मुह में saliva आने लगता है जैसे ही आपके मुह में saliva आने लगता है G-cells, gastrin, clear है, तो यह आपके समझ में आ गया, कौन गौंजी कोशिकाएं पाई जाती है, हिंदी में शलेश्मा गले की कोशिकाएं, that is goblet cell, इसको mucous neck cells भी बोलते हैं, चलिए, आगे चलते हैं, कोशिक नमेर 12 की तरफ, निम्लिकित में से कौन सी ग्रंती, insulin का उत्पादन करत आपका आंसर एकदम आना चाहिए, अगनाश है, यक्रत, लार ग्रंती, आँच की ग्रंतियां, कौन सीक्रीट करती हैं आपके insulin को, very good, it is agnash है, agnash है is pancreas, pancreas जो है आपके, वो क्या करता है, वो आपके insulin की बीटा सेल्स होती है pancreas में, islet of longer hands का पार्ट होता है, मैंने आ आपका आंसर करेंगे, और ध्यान नखिएगा मेरी हर एक चीज को, जो मैंने आपको पढ़ाया हुआ है, islet of longer hands, आपके hormone सेक्रीट करती है, alpha, beta, delta, मैंने पढ़ाया था आपको, और जो है आपके बाकी जो percentage होता है, वो आपके क्या सेक्रीट करता है, enzyme सेक्रीट करता है, क्य पांसर 13 का 3 है, very good, 14 नमबर बताइए, निमलिकित में से कौन सा कथन सही है, नीचे चुक कथन दिये हुए है, इन में से कौन सा कथन एकदम करेक्ट है, पहला, भोजन का सायोजन बढ़ी आत में होता है, भोजन का सायोजन, मतलब भोजन जो है, मिलते हैं, जुलते हैं, मतलब मैक्रोविलाइज जो होते हैं, वो आपके प्रेजन होते हैं, बढ़ी आत में, तीसरा है, बढ़ी आत, छोटी आत के तुलना में चोड़ी और छोटी होती है, और चोथा है, पचने वाला भोजन का अवशोशन, जो आपने भोजन डाइजेस्ट कर दिया, उसका अव बढ़ी आत में होता है, आपको बताना है, इनमें से कौन सी बात एकदम सही लिखी हुई है, बताइए, फटा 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 आंसर कीजिए, कोशन नमर 14 का, बहुत तेजी के साथ आंसर आना चाहिए, तेजी के चक्कर में गलत आंसर नहीं करना है, भले ही एक सेगिंड लेलो दो सेगिंड लेलो, तीन, चार सेगिंड लेलो, दस सेगिंड लेलो, लेकिन कोशन को करेक्ली पढ़ो, देन आंसर करो, ठीक है, इसका सही आंसर होगा, ऑप्शन नमर 3, जिसने भी ऑप्शन नमर 3 आंसर दिया है, एकदम सही, बाकि सब कुछ गरत लिखा हुआ है, बढ़ी आत करती है, बढ़ी आत नहीं करती, फूड का सायोजन बढ़ी आत में नहीं, बलकि छोटी आत में होता है, ठीक है, लेकिन तीसरी बात बिल्कुल ठीक है, कि बढ़ी आत छोटी आत की तुलना में कैसी होती है, चोड़ी होती है, वाइड होती है, लेकिन छोटी होती है, सा कैसे difference करता रहता है pH what is the meaning of pH what is the full form of pH सबसे परहे तो आप मुझे यह बताएए what is the full form of pH जो बाद में देख रहे हैं यह वो भी comment करिए pH की full form और please be serious नेट पर देखके मत करना तुम्हें खुद को पता है तो करो otherwise मैं तो बताऊंगी ठीक है तुम्हें बताएए यह pH की full form क्या होती है सबसे परहे तो pH क्या होता है pH की full form होती है potential of hydrogen क्या होती है potential of hydrogen pH क्या होता है pH है potential of hydrogen ठीक है यह pH की full form है अब what is the meaning of potential of hydrogen pH explained as the strength of hydrogen pH described the concentration of hydrogen ions in a solution किसी भी solution में hydrogen ions के concentration and strength को बताता है pH, ठीक है potential, मतलब किसी भी solution में कोई भी solution ले लिजे आप उसमें hydrogen ions का क्या concentration है, मतलब कितनी मात्रा में है और उसकी strength क्या है मतलब वो कितना ताकदवर है कितना वीक है, कितनी strength है उस solution में hydrogen hydrogen ions की यह बताता है pH और यह indicates करता है कि कोई भी solution आपके acidic है और basicity है किसी भी solution में आपके acidity है या basicity है मतलब वो solution आपके अमलिय है या छारिय है तो that is pH, pH is potential of hydrogen, pH is potential of hydrogen किसी भी solution में like आपका पेट में आप SCL है, SCL hydrochloric acid आपके solution है तो उस hydrochloric acid में आपके hydrogen के ions, hydrogen ions, hydrogen ions मतलब इनकी जो आपके concentration है, मात्रा है और इसकी strength क्या है वो solution में यह आपके pH बताता है और इसको आपके 0 से 14 तक indicates करते हैं ठीक है 7 नमबर पे अगर 7 नमबर पे आजाते हैं तो 7 नमबर पे आपके neutral होता है कोई भी solution का अगर pH 7 आ रहा है तो it means neutral, सास से जितना नीचे जाएंगे solution उतना acidic होता चला जाता है और सास से जितना उपर जाएंगे solution उतना ही छारी होता चला जाता है तो अमलिय छारी कैसे पता चलता है concentration of hydrogen ions hydrogen ions की क्या concentration है solution के अंदर concentration मतलब मात्रा और उसकी strength, strength मतलब ताकत कैसी है समझ में आगया that is potential of hydrogen तो जब हम अपने digestive system के बात करते हैं और मैंने आपको पढ़ाया था कि मुख में अलग pH होता है पेट में अलग pH होता है और small intestine में अलग pH होता है तो बताई कैसे कैसे pH vary होता है पहले आपके अमलिय होता है, छारी होता है, फिर छारी होता है बताईए देन आपके जो है acid होता है, छारी होता है, फिर अमलिय होता है यह अमलिय होता है, चारिय होता है, यह चारिय होता है, अमलिय होता है, समझ की बताएगा, answer कीज़ेगा, pH, तो अगर आपने पढ़ा होगा digestion, मेरे से, मैंने जैसे पढ़ाया है आपको, तो सबसे पहले अगर हम बात करें मुख की, क्योंकि starting कहां से होती है, मुख से starting होती है, मुख में क्या है, लार है, तो जो pH होता है, लार का वो होता है, 6.8, कितना होता है, 6.8, and this is according to the NCERT, मैं NCERT को base मानती हूँ, हर चीज का, क्योंकि वो एक बहुत बड़ा proof है हमारे पास, NCERT को कोई नहीं न कार सकता, ठीक है, तो यह according to NCERT पढ़ाऊंगी मैं आपको, digestion मैंन तो हमारे मुख में जब food जाता है, तो जो pH होता है saliva का, वो 6.8 होता है, फिर food आपके आता है, कहां आता है, पेट में, वहाँ pH होता है 1.8, मतलब so acidic, क्योंकि वहाँ भी क्या है आपके, hydrochloric acid है, ठीक, और मैंने आपको बताया है कि, acidic food पे small intestine काम नहीं करती, वो तो करती है चारिये पे काम, भाईया वो जलके गल जाएगी, वो चारिये फूट पे काम करती है, चारिये बनाने का काम कौन करता है, फूट को, कोली, सिस्टो, काइनी, पढ़ाया था ना मैंने आपको, और आपके secretin, जो आपके, अमाशाई से निकालते हैं, बाइल से निकालते हैं, और फिर आपके food को alkaline बनाते हैं, तो pH हो जाता है आपके 7.8, यह है pH का level, ठीक है, तो उपर pH क्या है आपके 6.8 और 1.8 डालते हैं, अमलिये, acidic है, acidic है pH, ठीक है, जो लार होती है, उसका pH थोड़ा, slightly acidic होता है, वरना तुम अपनी लार को अपने हार पे लगाओ, जल अगर जादा acidic हो गया तो, ठीक है, लेकिन जैसे पेट में आते हैं, pH क्या हो जाता है, 1.8, क्योंकि वहाँ पे हाइड्रोक्रोरिक असेड है, सोंचो किस तरीके से म्यूकस लेयर ने आपके आपके आथ को बचा के रखा हुआ है, आथ ने इस टमक को बचा के रखा हुआ है कितना वो काम करती है, तब ही कहते हैं, जादा मिर्च मसाला, तेल, तला, भुना, जादा जो आपके acidic food होते हैं, उन्हें नहीं खाना चाहिए, क्योंकि वह acidity को बढ़ाते हैं, फिर आपके pH होता है, छारिये, that is 7.8, तो pH कैसे vary करा हमारे पाचन तंतर में मूँ से लेके ग अमलिये होता है, मुँ में pH अमलिये क्यों है, पेट में pH अमलिये क्यों है, इसका reason भी तो आपको पता होना चाहिए, क्योंकि जब हमने पढ़ा है, जब हम फूड लेते हैं, तो कुछ microorganism हमारे फूड से हमारे मुँ के थ्रू आ जाते हैं, तो सबसे बहले तो उसे लाइज जोजाइम मारते हैं, जो की लार में प्रेजन्ट होते हैं, और वो वर्क कैसे कर पाते हैं, क्योंकि pH क्या है, थोड़ा सा अमलिये है, 6.8 है, चिक, फिर अगर तब भी नहीं मर पाए वो microorganism और वो आपके पेट में आ गए, तो उन्हें SCL का, SCL का का काम होता है, SCL के दो का होते हैं, आपके पेट में, हाइडोक्लोरिक असिट के, पहले तो यह आपके पैपसिनोजन को पैपसिन में कनवर्ट करता है, जो की प्रोटीन के वाचन के लिए जरूरी है, दूसरा यह आपके किटाणू को मारता है, अगर फूड में कोई किटाणू आ गए है, तो SCL उन समझ में आ गया, और फिर pH कैसा हो जाता है, जब हम छोंटी आज में फूर उतर जाता है, तो pH हो जाता है आपके 7.8, 7.8 है इसका मतलब चारिये है, तो पहले pH अमली होता है, फिर pH चारिये होता है, क्लियर हो गया है question, next question की तरफ चले, question number 16, and what is the meaning of pH, what is the full form of pH, समझ में आ सब को समझ में आ गया हो, सब note down करते चलेंगे, मेरी class में आप copy pan लेके बैठेंगे, रटने के लिए नहीं, समझने के लिए, question number 16, पाचन तंदर का कौन सा हिस्सा अनपचे खादे पधारतों में से जल और कुछ लवडों के आप शोषण में साहता करता है, पाचन तंदर का water का absorption जो है आपके बढ़ी आथ में होता है, किसमें होता है, large intestine में, किसमें होता है आपके, large intestine में, तो इसका answer क्या हो जाएगा, option number 2, question number 17, अमाशय की दिवार, अमाशय मतलब stomach, समझ के चलेंगे, अमाशय की दिवार में उस परत का नाम बताईए, परत मतलब layer का नाम बताईए, जिसमें तंत्रकाएं और रक्तवाहिनिया प्रेजंट होती है, रक्तवाहिकाएं प्रेजंट होती है, तो जब हमने layers की बात करी थी, पूरे GI tract की layers की बात करी थी gastrointestinal tract की बात करी थी elementary canal की बात करी थी तो मैंने आपको बताया था मुख्य तीन लेयर से बना होता है mucosa layer, submucosa layer, serosa layer, mucosa layer में बहुत सारी cells present होती है अलग-अलग जिगे पे अलग-अलग cells होती है submucosa layer को हिंदी में आपके क्या बोलते है opzlashma क्या बोलते है opzlashma 6 subscribed, hindi में दिखे mucosa layer ठीक है? इंग्लिष बाले भी लिखेंगे, हिंदी बाले भी लिखेंगे mucosa layer is called in हिंदी schlashma, schlashma is called in English mucosa layer शलेशma is called in English mucosa layer that is upzlashma हिंदी वाले लिख लीजिए, उपशलेश्मा को लिखेंगे, सब्म्यूकोसा लेयर, इंगलिश वाले लिखेंगे, सब्म्यूकोसा को हिंदी में बोलते हैं, उपशलेश्मा, ठीक है, और जो लास्ट, आउटर मोस्ट लेयर होती है, वो होती है, आपके पेशिये शलेश्मा, उसको बोलते हैं muscular mucosa, लिखे, muscular mucosa, इसका नाम होता है आपके cirosa, क्या नाम होता है cirosa, जो outermost layer होती है, इसका नाम होता है आपके cirosa, that is muscular mucosa, muscular mucosa, clear हो गया, तीनों layer के नाम clear हो गया, lamnia propria जो है, यह आपके, यह small intestine की जो layers होती है, small intestine में भी जो आपके, villi होते हैं na, villi, villi में जो epithelium layer होती है, उसके अंदर lamnia propria layer होती है, यह बात ध्यान लगेगा, small intestine में यह जो villi पाये जाते हैं, hair like projection, यह बात ध्यान लगेगा, hair like या finger like projection, उंगली की तरह समसनुचना होत इनकी विलाइस की जो आपके न्यूट्रिन को एब्जॉर्ब करते हैं तो इसमें आपके लेम्निय प्रॉप्रिया लेयर पाई जाती है ठीक है सबसे आउटर मोस लेयर होती है इसके अंदर होती है लेम्निय प्रॉप्रिया यह सामने पढ़ाया हुआ है क्लियर हो गया कोशन तो समझ में आगे जहांपे रक्त वाहिन है और अमाशे में ही नहीं पूरे ईआई ट्रैक में आपके जो भी शेल होती है वो आपकेまだ लेयर में हीम्निय मिदल लेयर मतलब उप्शलेश्मा सब्यूकोसा लेयर में ही होती है तंत्रिकाएं और आपके ये जो होती है क्या बोलते हैं रक्तवाहिनिया क्लियर है वसा का complete digestion कहां होता है fats fats completely कहां digest होते हैं आपके body में जाके अमाशे में ही digest हो जाते हैं मुख में छोटी आत में या बड़ी आत में क्योंकि हमने पड़ा है कि सबसे अधर digestion आपके छोटी आत में होता है और छोटी आत में ही जाके आपके fat का भी complete digestion होता है क्योंकि छोटी आत में जब fat आजाता है तभी फिर उस पर काम करता है आपके bile salts bile काम करता है आप हमेशा ध्यान लखेगा यह आपके structure है ठीक है माली जी यह आपका stomach है और फिर आपके यह C like projection होता है C like आपके सनचना होती है आपके dudanum की upper most part होता है सबसे उपर वाला part होता है आपके छोटी आत का इसको शायद हिंदी में ग्रहनी बोलते है student clear कर लेना है इसका अगर shape पूछा जायए तो C shape होता है C letter C for cat वाला देन फिर यह ऐसे घूम जाता है ठीक है तो यहीं पर जो है आपके यह माली जी यह गौल है गौल ब्लेडर भी आपके छोटी आत में ही आता है और यहाँ पे आपके होता है पेंक्रियास यह पेंक्रियास भी आपके छोटी आत में ही दोनों आते है और दोनों यह गौल ब्लेडर से जो रस निकलता है और जो आपके छोटी आत वो सॉरी अगनाशे से जो आपके पूण पांचा करस आता है यह दोनों एक ही डक्ट से आते हैं एक ही डक्टस से छोटी आते में गिरते हैं आके यह बात अब ध्यान लखेगा ठीक है तो वसा का पाचन आपके छोटी आते से ही स्टार्ट होता है हमेशा लॉजिक दिमाग में रखना इस्ट्रक्चर दिमाग में रखना जो इमेज है डाइजसे स्टम की वो दिमाग में तो वसा का पूर्णता पाचन कहां होगा छोटी आत में ही होगा अमाशय में नहीं होगा लेकिन अमाशय में थोड़ा सा लाइपेज पाया जाता है ये भी आप ध्यान लखेंगे अमाशय में आपके अगर आपसे स्पेशली पूछ ले जाए कि पेट में कौन-कौन से पैनक्रिया से ही होगा चोन पाचन में लेकिन हां है ओके ये पीट में पाचन में और वसा क्या होते हैं इस्को लाइपेज से टमाशय में चुर्ट सेसर्आ को खुछ बहुत कम अमाउंट में होता है, ऐसा आप नहीं कह सकते हैं, कि लाइपेस पेड में नहीं होता है, बहुत कम अमाउंट में होता है, ठीक है, यह बात आप ध्यान लखेंगे, और सबसे आदा जो आपके पूर्ण पाचाकरस, लाइपेस, अमाइलेस, ट्रिपसिन, इन तीनों क पचाने के लिए carbohydrates को protein को fat को पचाने के लिए carbohydrate को पचाएगा amylase ठीक है प्रोटीन को पचाएगा tripsin और फिर आपके बसा को पचाएगा lipase यह अगनाशे से secret होते हैं और dudanum में गिरते हैं dudanum मतलब females में बताईए puberty puber की मैंने पढ़ाया है ना puberty आप में puberty समझाई है ना अब इंग्लिश में है तो इंग्लिश में भी है मैं उसको हिंदी में explain कर रही हूँ इन में से कौन सा हॉर्मोन जो यौवन आरंब करने में महिलाओं में help करता है prolactin, oxytocin, follicle stimulating hormone या all of these very good answer हो जाएगा all of these follicle stimulating hormone आपके follicle follicle मतलब आपके ovum, oocyte को mature करने में help करता है oxytocin आपके glands है आपके ये क्या होते है दुख्द गरंथियां जो होती है इसमें help करती है and prolactin भी help करता है तो ये आपके तीनों answers हो जाएगे ठीक, clear है question number 20 की तरफ चले milk let down hormone is milk जो दूद है दुख्द गरंथि से दूद भाहर आता है breast में आपके milk glands पाई जाती है जो तब काम करना start कर देती है जब female pregnant होताती है ये काम करना start कर देती है तो कौन सा hormone है milk let down के लिए estrogen ये है आपके estrogen ये है आपके progestron ये है आपके oxytocin ये है prolactin तो अभी हमने बा जाता है वो होता है आपके oxytocin कौन सा होता है oxytocin जब बच्चा बैदा हो जाता है और मा का दूद निकलता है तो oxytocin hormone उसमें help करता है clear हो गया student next देखिए human normally have dash number of pairs of autosomes जब मैंने आपको cell division पढ़ाया था cell division समझाया था मैंने आपको दो तरीके के chromosomes के बारे मताया था first one is autosome जो बिलकुल एक जैसे होते हैं पूरुष और महीला दोनों में ठीक है और एक बताया था मैंने आपको allosome तो देखिए यहाँ पर वही चीज पूछ रहे हैं यह question में कि humans normally have कितने number of pairs autosomes पाय जाते हैं सबसे पहले हम बात करेंगे मनुष्य में कितने जोड़ी जो ह हैं तो क्या हो जाएंगे 46 total number of chromosomes कितने होते हैं 46 इसमें 23 में जो स्टूडेंट 22 होते हैं 22 जोड़े एकदम एक जैसे होते हैं पूरुष में भी और महीला में भी उससे हम बोलते हैं autosomes क्या बोलते हैं autosomes एकदम सेम होते हैं लेकिन इन में एक जोड़ा होता है जो 23 में नं में क्या पाई जाते हैं xy बस male में xy होता है और female में xx होता है तो इस जोड़े को बोलते हैं student allosome क्या बोलते हैं allosome क्या बोलते हैं allosome तो आपको समझ में आया difference between autosome and allosome समझ में आया autosome मतलब सगदम एक जैसे एक जैसे hormone है sorry chromosomes हैं बिलकुल तो 22 हमारे humans में 23 जोड़े होते हैं total होते हैं 46 क्योंकि एक जोड़े में 2 होते हैं ठीक है एक जोड़े में कितने होते हैं 2 ठीक उसमें से 22 होते हैं बिलकुल एक जैसे जिने हम बोलते हैं autosome और 23 जोड़ा आलग होता है वो पुरुषों में होता है xy और महीला में होता है xx जो बच्चे का sex निर्ध आप आप यहां पर 21 जोड़े एकदम सेम होते हैं लेकिन जो 23 नमबर का जोड़ा होता है मतलब केवल एक जोड़ा ऐसा होता है जो अलग होता है फीमिल्स में आप मेल्स में 22 की तरफ चलते है यह टीज़टी में भी पूछा गया था आप से लास्ट यह टीज़टी में पूछा गया है फर्टिलाइज़टी सेल ठीक है यह आप बोल सकते हैं न्यू सेल आप फीमिल की बाड़ी में जो न्यू सेल बना जो फर्टिलाइज सेल बना वो क्या कहलाएगा वो एम्ब्रियो कहलाएगा uterus कहलाएगा, zygote कहलाएगा none of the above कहलाएगा वो आपके शाबाज, सबका अंसर एकदम करेक्ट आ रहा है the fertilized, मतलब निशेतिच जो आपके कोशिका है जिसका निशेचन हुआ है fertilization हुआ है, वो आपके कहलाएगा zygote, इसको आप new cell भी बोलेंगे, क्या बोलेंगे new cell, एक नया cell बनाएग, इसका period क्या होता है 0 to 2 weeks लिखते चलिए, 0 to 2 weeks, ठीक है 0 to 2 weeks zygotic period होता है, and 2 weeks to 8 weeks आपके कितना period होता है, embryo का period होता है embryo का period होता है इसको हिंदी में zygote को I think dimb आवस्था बोलते हैं, या beija आवस्था बोलते हैं, है ना dimb आवस्था या beija आवस्था, और embryo को आपके क्या बोलते हैं, brunia आवस्था बोलते हैं, brunia और आपके fetus, जो आपके 8 weeks to worth होता है, 8 weeks to worth वो complete गर्वर्स शिशू की आवस्था बोलते हैं उसको period of fetus बोलते हैं मैं आपको एक topic पढ़ाऊंगी layers of fetus जो की पूछा भी गया था last year और मैंने भी TGT में पूछा गया था मैंने भी add कराया है वो question और मैं वो पढ़ाऊंगी भी layers of fetus fetus की कौन कौन सी layers होती है जिसमें fetus आपके रहता है clear है समझ में आ गया और यह fertilization वाला topic तो मैंने पढ़ाया हुआ है evolution to fertilization आप पढ़ सकते हैं question number 23 की तरफ चलते हैं where does the process of fertilization take place in human body मनुष्य के शरीर में कहां पर किस जगा पर fertilization की प्रकरिया निशेचन की प्रकरिया संभव होती है या हो पाती है बताईए कहां पर uterus मतलब गरभाशे में fallopian tube मतलब निशेचन नली में ovary मतलब अंडाशे में vagina मतलब yoni में हिंदी में भी मैं बता रही हूँ English में भी बता रही हूँ बताईए जो निशेचन की प्रकरिया है निशेचन मतलब आपके निशेचन ऐसे लिखते है न हाँ निशेचन fertilization ये कहां पर हो पाता है females में होता है specially तो आपको पताईए जब spam enter करते है महिला के अंदर फिर उसका ovum मिलता है तो कहां पर मिलते है हाँ बिल्कुल very good सबका answer एकदम करेक्ट आ रहा है fallopian tube which part of fallopian tube comment करिए फड़ा फट in which part of fallopian tube ये मैंने पढ़ाया है मैंने समझाया है मुझे पता है fallopian tube में तो होते हैं लेकिन अगर मैं पूछो fallopian tube के भी किस part में होते हैं किस part में fallopian tube के 4 part होते हैं ठीक है infindibulum isthmus ampulla fembrae तो किस में होते हैं very good ampulla part में कहां पर होते हैं ampulla part में ampulla part होता है जिसमें आपके ovum और आपके sperm दोनों मिलते हैं और एक new cell बनता है zero day से उसको count करते हैं zygote क्या बनता है आपके zygote ठीक है समझ में आ गया question number 24 की दरफ चलते है the function that is not influenced by estrogen estrogen किसका hormone है महीला सेक्स hormone है हमने पढ़ाया है आपको FSH जो है आपके follicill stimulating hormone और luteinizing hormone जो कि आपके pituitary gland के आगे वाले भाग से निकलते हैं pituitary gland जो कि master gland of the body है इस तरीके से होती है यह इसका आगे वाला भाग होता है यह इसके पीछे वाला भाग होता है आगे वाले भाग से इसके FSH LH TSH बहुत सारे hormones निकलते हैं ठीक है FSH और LH FSH मतलब follicill stimulating hormone जो follicle ovum को आपके stimulate करता है मतलब mature करता है और luteinizing hormone जो आपके luteal face को mature करता है जब मैंने आपको menstruation पढ़ाया था उसमें समझाई यह हरी चीज यह दोनों निकलते हैं और यह दोनों जाके female की ovary पे काम करते हैं जब कि दोनों female की ovary पे काम करते हैं तो आपके FSH से निकलता है estrogen estrogen और ls से निकलता है progestron ls से कौन सा hormone आपके secret होता है progestron दोनों female की ovary पे काम करते हैं तो बताइए जो estrogen है estrogen आपको es से भी मिलेगा spelling इसका और os से भी मिलेगा तो कभी भी परशान मत होना यह एक ही चीज है estrogen या estrogen आपको एक ही चीज है यह चीज समझके चलना है is not कौन सा function नहीं है estrogen का female body में release of egg from the ovaries अंडाशय को अससे मतला ovaries से जो है अंडे निकालना इसका function है कि नहीं है बताओ formation of spumps spumps जो है शुक्राणों है इसके बनाने का काम है इसका या नहीं है development of the breast breast जो होती है उसको इसको डवलप करने का काम है या नहीं है menstrual cycle मतला मासिक इस्तराव इसका करने का काम है या नहीं है पहली बात estrogen आपके female sex hormone है तो यह menstrual cycle में भी help करता है breast के development में भी help करता है यह egg को release करने में भी help करता है ovaries से लेकिन यह formation of spums नहीं करता क्योंकि formation of spums किसका काम है males का काम है पुरुषों के शरीर में होता है spum का formation महिलाओं के शरीर में नहीं होता और उसके लिए responsible होता है testosterone ठीक है not estrogen clear हो गया? चलिए next question चलते है, question number 25 in the menstrual cycle जो menstrual cycle होती है मासिग इस्तरा होता है lowering of which hormone cause menstruation ऐसा क्या होता है कौन सा hormone इतना low हो जाता है कि bleeding आ जाती है, menstrual cycle आ जाती है पूरी menstrual cycle में मैंने यह चीज आपको पड़ाई होई है कि कब-कब जो आपके estrogen और progesterone जो दोनों hormone होते है इनका level कब आपके ऊपर होता है कब आपके ऊपर जाता है कब आपके नीचे जाता है पूरा मैंने आपको समझा है तो बताईए कौन सा hormone responsible है आपके especially menstrual लाने में periods लाने में कौन सा hormone responsible है progesterone, thyroxine, estrogen या follicle stimulating hormone answer करिए फड़ाफट से जिन्होंने menstrual cycle पढ़ रखा होगा अच्छे जे वो इसका answer कर पाएंगे रटने वाले बच्चे नहीं कर पाएंगे इसका answer होगा आपकी progesterone जैसे ही आपके graphene follicle rupture हो जाता है graphene follicle, वो follicle होता है जो पूरा mature होता है रट्चर हो जाता है रट्चर मतलब फट जाता है और आपके oocyte जो ovum है वो बाहर निकल जाता है जब वो ovum बाहर निकल जाता है तो उसके रट्चर, उसके तुकड़े क्या बन जाते हैं कार्पस लूटियम बन जाते हैं अब दो condition होती है फीमेल के शरीर में उस समय या तो वो fertilize हो जाएग जो आपके ovary से निकल गया और आपके फैलोपिन ट्यूब ने उसको सक कर लिया तो फैलोपिन ट्यूब में या तो वो क्या होगा आपके fertilize होगा ठीक है और या फिर वो क्या होगा fertilize नहीं होगा उसको sperm नहीं मिलेगा तो progestron जो होता है यह pregnancy को support करता है progestron किसको support करता है pregnancy को अगर pregnancy होगी तो progestron उसको support करेगा ठीक है और अगर जब fertilization ही नहीं हुआ तो विचारे progestron का level जो high था luteal stage में वो कैसा हो जाएगा बिल्कुल गर जाएगा estrogen का भी गिर जाएगा progestron का भी गिर जाएगा लेकिन luteal phase में आपके progestron का level सबसे high होता है और वो गिर जाएगा जिस वज़े से क्या हो जाएगा जो आपके endometrium layer होती है uterus की blood की होती है मैंने आपको बताया है उसकी thickness जो होती है वो कम हो जाएगी वो shed हो जाएगी और यह जो ovum बना है यह जो ovum होता है यह भी क्या हो जाएगा rapture हो जाएगा खतम हो जाएगा clear है तो progestron responsible होता है आपके menstrual cycle लाने के लिए menstrual cycle को जो आपके period से हैं उसको लाने के लिए clear है क्योंकि progestron ही pregnancy को support करता है clear अगर pregnancy हो गई यह ovum fertilize हो गया तो कभी भी menstrual नहीं आएगी normal हम female की बात कर रहा है progestron support करेगा pregnancy को आगे clear next question के तरफ चलते है question number 26 which of the following is not a part of female reproductive system अब यह question हिंदी में भी पूछ जाते हैं मैंने English में लिख लिए है तो हिंदी वाले परशान ना हो मैं एक एक चीज को हिंदी में बता रही हू same यह questions आपकी exam में आते हैं इन में से बताए यह कौन सा जो है female reproductive system का भाग नहीं है मतलब महीला प्रजननतंत्र का भाग नहीं है मैंने पूरा महीला प्रजननतंत्र आपको पढ़ाया हुआ है आप पढ़ सकते हैं YouTube पे ही पढ़ाया free of course सब कुछ आप पढ़ सकते हैं बदाईए अब pair of ovaries बिल्कुल ovaries pair में होती है यह बात ध्यान लखना एक इधर होती है और एक आपके इधर होती है ovaries pair में होती है एक महीने एक ovary काम करती है दूसरे महीने दूसरी ovary काम करती है यह बात ध्यान लखना pairs में होती है ovaries ठीक है sperm duct जिससे sperm निकलते हैं वो duct uterus या ove duct यह जो ovaries होती है यह ove duct के थूरू जुड़ी होती है uterus से कुछ इस तरीके का डिजाइन होता है ऐसा ठीक है यह होती है लेकिन यह जुड़ी होती है ove duct ऐसे गरके uterus से जुड़ी होती है तो बताए कौन सा पार्ट नहीं है आपके female का very good sperm duct भाहि sperm की बात हो रही है मतलब पूरुष की बात हो रही है महीला की बात नहीं हो रही है इसके लाभा pair of ovaries हर female में होती है uterus भी होता है मतलब गरभाशा भी होता है and ove duct यह ove duct होती है जो की ovaries की होती है ovaries जिस से जुड़ा होता है uterus से उसे बोलते है ove duct यह भी present होती है clear 27 which hormone is secreted by the testis testis किसका testis कहां पाय जाते है testis आपके पूरुष में पाय जाते है वरशन बोलते हैं से हिंदी में क्या बोलते हैं वरशन तो कौन सा hormones इसमें secret होता है testosterone, progesterone, TSH insulin बताईए insulin दो भाया कौन secret करता है आपके pancreas secret करता है तो कोई मतला भी नहीं बनता TSH, thyroxine stimulating hormone full form होती है thyroxine stimulating hormone यह कौन secret करता है यह pituitary gland secret करती है pituitary gland का आगे वाला भाग secret करता है तो यह भी नहीं हो सकता progesterone कौन secret करता है progesterone तो ovary secret करती है female की ovary secret करती है तो ये भी नहीं हो सकता, क्या answer होगा आपके, testosterone, 27 का answer क्या हो जाएगा, testosterone, ये किसका answer है, किसका, किसके तोरा secret होता है, testis के तोरा secret होता है, testosterone, जिसने भी first answer किया, very good, keep it up, question number 28, in adult human, एक adult human में, RBC कहां बनते हैं, बताईए, RBC, red blood cells, erythrocydes, कहां बनती हैं, बताईए, लीवर में बनती हैं, मतलब यकरद में बनती हैं, bone marrow में बनती हैं, kidney मतलब आपके ये, bone marrow को बोलते हैं, अस्थी मज्जा, हिंदी में, kidney मतलब आपके व्रक में बनती हैं, pancreas मतलब अगनाशा में बनती हैं, कहां बनती हैं, RBC, very good, bone marrow, अस्थी मज्जा में बनती हैं, सब का answer 29 बताई इताई इताई रोग मतलब इताई इताई भी बोलते हैं इसको यह किसके कारण से होता है किस वज़े से इताई इताई रोग कॉज होता है मरकरी, कैडमियम, आरसेनिक या नाइटरेट इताई इताई रोग किसके वज़े से कॉज होता है इताई इताई रोग आपके श विशानू का नाम बदाईए एंटामिवा हिस्टोलिका हिस्टोलिटिका विव्रियो कॉलरा वैसलेस टाइफोसस वैरिसेला विशानू बिल्कुल सभी का अंसर एकदम तेजी के साथ आना चाहिए कोश्ण नमबर 30 का आंसर करेंगे आप और अपना option मेंशन कर देंगे तो 30 का आंसर हो जाएगा आपके वैरिसेला वाइरस वैरियोला वाइरस वैरिसेला वाइरस सब एक की बात है जिसके वुझे से क्या कॉज होता है आपके चिकन पॉक्स कॉज होता है क्लिया चलिए नेक्स चलें कुश्ण में 31 डेंगू किसके करण होता है डेंगू डेंगू जिव होता है वाइरस से होता है डिंगू क्लियर कोशन नमर 32 का आंसर दीजे सभी बहुत तेजी के साथ इंफ्लूएंजा रोग किसके कारण्ड होता है यह सब कोश्चन आपके पीवाई क्यूज भी है और बहुत इंपोर्डिंट है आपके एक्जाम में आने की पूरी संभावना इनकी TGT में भी PGT में भी LT में भी RPSC में भी सब की जिसकी आप त्यारी कर रहे हैं सब में आ सकता है इंफ्लूएंजा किसके करण्ड से होता है आपके इंफ्लूएंजा भी आपके बैक्टिरियल स्वाइरल डिजीज है वाइरस से होने वाली बिमारी है इंफ्लूएंजा चलिए, next चलते हैं question number 33 की तरफ अतिरिक्त 21 में गुणसूत्र के कारण कौन सी बिमारी होती है देखिए, आपने बहुत सारी बिमारी पढ़ी है मैंने भी आपको पढ़ाई है, आपने पढ़ी भी है आपने bacteria से होने वाली बिमारी पढ़ी है आपने virus से होने वाली बिमारी पढ़ी है fungus disease पढ़ी है, protozoal disease पढ़ी है मैंने आपको genetic disorder भी पढ़ाए है genetic disorder वो disorder होते हैं जो gene में समस्या आने की वज़से होते हैं जिसमें सबसे royal disease बोली जाती है आपके hemophilia आपने पढ़ा होगा hemophilia एक royal disease है लेकिन जब कभी भी आपके chromosome की संख्या में chromosome क्रोमोजोम क्या होते हैं जो क्या करते हैं हमारी जो genes हैं वो transfer करते हैं एक पीडी से दूसरी पीडी हमारे माबाब से हमको क्या मिले हैं genes मिले हैं, हमारे genes हमारे बच्चों में transfer होंगे फिर हमारे बच्चों से उनके बच्चों में transfer होंगे और यही चीज क्या cause करती है? heredity cause करती है जब कभी भी chromosomes की संख्या में differences आ जाते हैं मतलब chromosomes या तो जादा हो जाते हैं या chromosomes के number आपके कम हो जाते हैं student तब आपके कुछ syndrome cause होते हैं क्या cause होते हैं? आपके कुछ syndrome cause होते हैं जैसे down syndrome, turner syndrome klein filter syndrome यह सब यह भी सब genetic disorder है लेकिन यह especially आपके errors of chromosome number पर दश्रित करते हैं मतलब इसमें क्या होता है? chromosomes के number में मुक्के ताप कितने chromosome होने चाहिए? 2 होने चाहिए कितने होने चाहिए? 2 लेकिन कभी क्या हो जाएगा? एक और इसमें होगा या कभी कभी क्या होता है? केवल एक ही रह जाता है दो होते ही नहीं है तो उसको बोलते हैं आपके chromosomal disorder, जो कि genetic disorder ही है अब इसमें आपसे पूछ रहा है 21 गुड़सूत्र है 21 गुड़सूत्र मतलब trisomy है 21 जोड़ा है उसमें 2 की बजाए कितने हो गए है? 3 गुड़सूत्र हो गए है 3 गुड़सूत्र मतलब 3 chromosomes present है इसको trisomy भी बोलते है इस syndrome का नाम क्या है? इस syndrome को गयते हैं आपके down syndrome क्या कहते हैं आपके down syndrome इसका एक और नाम है इसका आपके mongolid idioci भी बोलते हैं इसको ठीक है? मंगोली जड़ता इसमें क्या होता है? व्यक्ति का सिर एकदम गोल हो जाएगा गर्दन बहुत मोटी होगी आँखे तिर्ची तिर्ची होंगी ये down syndrome होता है और ये पुरुषों में बांजपन भी cause करता है जो पुरुष होते हैं इसकी वज़े से नपुनसक भी होते हैं बांज भी होते हैं clear है? तो ये क्या है? ये chromosomal disorder है मतलब chromosomes की संख्या अब 21 में आपने पढ़ा है हमारे कितने जोड़े गुणसूतर होते है 23 होते है 23 में से जो 21 में नंबर वाला है 2 होने चाहिए लेकिन 2 के साथ क्या है? प्लस 1 है ठीक है? मतलब 3 है 3 है कितने गुणसूतर है? 3 है इसका मतलब trisomy है trisomy है trisomy है 3 है तो trisomy है तो यह कौन से बिमारी हो गई? डाउन सिंड्रोम आप ध्यान लखेंगे डाउन सिंड्रोम में 21 में जोड़ा अब ऐसे कैसे याद रखोगे आप? देखो जब हम 1 से लेके 23 तक जाते हैं तो डाउन जाते हैं डाउन डाउन जाते हैं न 21 तक जाएंगे नीचे तक आप सीड़ी से जाएंगे ऐसे आप याद अखिए इट इस ट्रिक क्लियर है? तो ऐसे आपको याद रहेगा डाउन सिंड्रोम अगर मैं बास करूँ आपके टर्नर सिंड्रोम की टर्नर सिंड्रोम भी यही प्राबलम होती है उसमें क्या होता है? उसमें केवल एक ही गुड़ सूतर उपस्थित होता है मतलब मोनो सोमिक होती है दो होने चाहिए दो की जगे क्या होगा? माइनस होगा केवल एक ही गुड़ सूतर होगा ये females में होता है इसमें female banj पैदा होती है females मतलब banj होती है जिनमें ये Turner syndrome होता है एक होता है आपके Klein-Filter syndrome Klein-Filter ये लिखा हुआ है यहाँ पर Klein-Filter syndrome इसमें क्या होता है इसमें 2 की बजाए 3 हो जाते हैं और हाँ, जो मैंने आपको बता है Turner syndrome, उसमें link chromosome इसमें एक कम होता है ठीक है, ये बात आप ध्यान लखेगा जो जेंडर आपके बच्चे का बताता है उसमें, female में कितने होने चाहिए एक सेक्स होने चाहिए और female में कितना होता है, केवल एक ही होता है तो मतलब female banj है समझ में आ रहा है, कैसी ये female वो banj है मतलब वो नपुनसक है तो वो बिमारी कहलाती है आपके Turner syndrome और males में क्या होता है males में जो link होते हैं मतलब जो बच्चे का gender बताते हैं link बताते हैं, sex बताते हैं बच्चे का, कि लड़का होए, लड़की होगी तो वो x y होना चाहिए males में लेकिन क्या होते हैं, x x y होते हैं क्या होते हैं, x x y होते हैं तो ये बिमारी कहलाती है, klein filter syndrome जिसमें पूरुष में ये बिमारी होती है वो पूरुष banj होता है, नपुनसक होता है तीरों बिमारी समझ में आ गए आपके ये chromosomal disorders है down syndrome, turner syndrome, klein filter syndrome clear हो गया चलिए next question की तरफ चले question में 34 तपैदिक प्रती रक्षण मतलब आपके तपैदिक मतलब 6 रोग 6 रोग क्या बोलते हैं, यक्षिमा आपके TB, tuberculosis के लिए BCG की vaccine किसने बनाई थी options हैं आपके सामने Edward Jenner, Jonas Salk, Albert Savin Albert Calmet, Cameline Gurine Camelie Gurine और Lewis Pasteur, किसने बनाई है ये आपके BCG vaccine BCG vaccine आपके बनाई है, very good Albert Calmet, Camelie Gurine that's why BCG की full form है Bacillus Calmet Gurine क्या नाम है Bacillus Calmet Gurine BCG की, क्योंकि इसको बनाया है Albert Calmet ने और Camelie Gurine ने, clear हो गया चलिए next question 35 number BCG की vaccine आपके इस बिमारी की BCG की vaccine किसके लिए दी जाती है तो हमने पड़ा है TV जिसे आप तपैदिक बोलते हैं यक्षमा बोलते हैं, छैरोग बोलते हैं ट्यूबो क्लॉसिस बोलते हैं जोकि Mycobacterium ट्यूबो क्लॉसिस से cause होती है, उसके लिए बच्चों को BCG की vaccine जनम के तुरंद बाद देनी चाहिए जनम के तुरंद बाद देनी चाहिए clear? question number 36 का answer सफटाफट्स करेंगे निमने कि मैज़े कौन सा बैक्टिरिया? हैजा का कारण है हैजा मतलब कॉलरा कौन सा बैक्टिरिया है जिसी वैसे हैजा होता है तो very good सबका answer एकदम सही है three option विवरियो कॉलरी जो कि आपके क्या कॉस करता है कॉलरा हैजा कॉस करता है question number 37 देखेंगे सब निमने कित में सा कौन सा जल जनित बिमारी का एक उधारन है मतलब water bond disease है diphtheria, tonsil, अतिसार, खसरा अगर ऐसे आपसे पूछ ले जाए water bond disease कौन कौन सी है तो आपके typhide आपके जल जनित बिमारी है हैजा आपके जल जनित बिमारी है hepatitis आपके जल जनित बिमारी है और आपके अतिसार डाइरिया आपके जल जनित बिमारी है जल जनित बिमारी है, आप दो कर्टेगरी बनाएंगे, एक तो जल जनित बिमारी के और एक वायू जनित बिमारी के, ठीक है, वायू से फैनने वाले रोख, तो वायू में आप क्या जता है, TB, ट्यूब कलॉसिस, जो कि वायू की दौरा संचारित होता है, क्लियर है, 38 का आँ थी, सामने आई थी, संसद में कब वो अधिनियम पारित हुआ था, लास्ट ही वीडियो में मैंने आपको चार डेट्स याद कराई थी, मनरेगा से, 2005, 2006, 2008, 2009, 2007 उसमें नहीं था, तो कौन सा इसमें आप्शन सही हो जाएगा, वेरी गुड, शाबा, जिसका आप्शन है, गारंटी अधिनियम, 2005, हालाकि ये पहले नरेगा था, 2009 में ये मनरेगा हुआ है, लेकिन अभी इसको मनरेगा ही करके हम इसको फॉलो कर रहे हैं, तो पहले 2005 में संसद में ये पारित हुआ, 2006 में ये लागू हुआ, आंत्रप्रदेश में, फिर ये 200 जुले में लागू 2009 में इसका नाम मनरेगा कर दिया गया, तो आप ध्यान लखेंगे, क्लियर है, बिक्कुल सही, जिसका option number 3 है, एकदम सही, question number 39, प्रधान मंतरी उज्जुला योजना शुरू की गई, बताइए कब, जुलाई 2017, जन्वरी 2018, मई 2014 ये मई 2016, तो इसका answer क्या हो जाएगा आपके प्रधान मंतरी उज्जुला योजना कब शुरू की गई, मई 2016 में, जिसमें आपके guest connection ladies को बाटे गए थे, उज्जुला योजना, प्रधान मंतरी उज्जुला योजना कब शुरू ही, मई 2016 में, ठीक है, question number 40 की दरफ चलते हैं, निमलिकित में से कौन सा एक ऐसा प्रमुक स संस्थान है, institution है, जो भारत में ग्रामीड विकास पर, मतलब ग्रामीड विकास पर प्रशिक्षन देता है, training देता है, और अनुसंधान करता है, मतलब research करता है, ग्रामीड विकास के लिए training देता है, research करता है, बताए, राष्ट्रे ग्रामीड संस्थान है, राष्ट्रे ग डवलप्मेंट के लिए ट्रेनिंग प्रशिक्षन देता है और अनुसंधान करता है इसका option क्या हो जाएगा इसका option होगा आपके option no.3 राश्ट्री ग्रामीन विकास और पंचायती राश संस्थान ठीक है अब इसको खोजो यह कहां है इसकी स्थापना कब हुई इस समय वर्त 31 की तरफ चलते है प्यूष घंधी प्यूष मिलिक घ्रानथी अपने प्रेरक हार्मोन की वजह से अन्य अंता स्ते घ्रावी ग्रांथ्यों की स्ते अच्रावी सक्रेताओं को नत्रती करती है यह मतलब मतलब बी ए आपको पता है यह अंतर haormoz निकालती है, जो अधर, जो हमारे बाडि में ग्लैंड्स है उसको भी मतलब वो करती है, रहे कंट्रोल करती है लाइक जैसे ये टी-एसाष निकालती है, तो ये थाइ्रोकसिन थायरोड ग्लैंड को कंट्रोल करती है आपके FSH एलेश निकाल लही थी तो यह ovaries को control कर रही थी females की इसलिए इसको master gland of the body बोलते हैं क्योंकि यह सारी ग्रंथियों को control करती है ठीक है लेकिन इन में से एक ऐसी ग्रंथी है जो प्यूश ग्रंथी से भी स्वतंतर कारिक कर सकती है इन में से कौन सी एक ऐसी अन्ता इस्तरावी ग्रंथी है अब तो मतला आपके thyroid gland जनन मतला आपके gonad gland अधिवरक्र मतला आपके adrenal gland जो कि आपके गुड़दे के ऊपर पाई जाती है और दो होती है यह पराफ्टू मतला आपके parathyroid gland इसका आंसर दीजिए फड़ा-फड़ से प्योश ग्रंथी बहुत सारे ऐसे hormones निकालती है जो दूसरी आपके अंदर ग्रंथी आया है आपके अंदर बहुत सारी ग्रंथी आपके अंदर बहुत सारी ग्रंथिया है अंतरसावी ग्रंथी आपने पढ़ियोगी thyroid, parathyroid, adrenal, pineal, pituitry, hypotheले बहुत सारी gland से हैं कौन सी आसी गलंती है ये प्यूश से अलग होकर भी सौतंत बरेकर वी काम कर सकती है वो है आपके पय्र फार्यृट्यर मैं जो की फार फार मीट करती है पीट हमोंग पेरत होर्मोन ठीक है और बहुत important काम करता है पेरत होर्मोन आपकी बोड़ी के अंदर calcium ions को नियुक्त करता है calcium ions जो calcium है आपकी बोड़ी के अंदर calcium के जो ions है इसको regulate करता है और ये capacity रखती है ये प्यूश ग्रंती से सोतंतर होकर भी काम कर सकती है मतलब ये depend नहीं रहती कि हाँ भाई पीवश ग्रंती निकालो मेरे लिए पहले एक हॉर्मोन निकालो जो मुझे stimulate करे और तब मैं काम करूँ ऐसा नहीं है ये अलग भी काम कर सकती है समझ में आया आपके समझ में आया चलिए question number 42 की तरफ चलते है आपके बाद दो सूची है उन दो सूची वह आपको मिला देना है adrenaline, estrogen, insulin, hormone pharomone क्या क्या करती है वही बताइए adrenaline क्या करती है आपके estrogen क्या करती है, insulin क्या करती है pharomone क्या करती है options दिखाई देना है सबको फटा फटा सब मिलाएंगे adrenaline क्या करती है आपके adrenaline ग्रंथी से आपके adrenaline hormone निकलता है epinephrine hormone निकलता है ठीक है और नार-adenylen निकलता है उसको norepinephrine करते है adrenal glands से जो क्या आपके kidney के उपर पाई जाती है दो होती है यह आपके क्रोध भै खतरा इसलिए इसको fear और आपके love यह वाली बोलते हैं बहुत important ग्रंथी होती है इसके बारे में मैंने पढ़ाया हुआ एक बार आप जरूर देखेगा estrogen बिल्कुल estrogen होर्मोन किस से relate हो गया female से insulin किस से relate हो जाएगा glucose से और phheromone phheromonic ऐसा hormone होता है जो गंद के बोध से साथी को आकरशित करने में help करता है ठीक है तो यह इस से मिल जाएगा आपके clear हो गया समझ में आ गया तो क्या option मन जाएगा हमारे 1 3 then 4 then 2 option number C 1, 3, 4 and 2 D किस से मिल जाएगा आपके 2 से मिल जाएगा सब मिला लिया सब न देख लिया next question की तरफ बढ़े 43 number बताइए insulin insulin जो आपके एक hormone है लेकिन अगर इसकी प्रकरती आप से पूछ लूँ तो यह क्या है यह protein है ठीक है कितने protein है 51 ठीक दो chain होती है सब कुछ पढ़ा चुके हूँ इसमें एक धाथू मौजूद होती है धाथू metal present होता है वो कौन सी metal present होती है बताइए tin जस्ता तामबा या aluminium बताइए क्या present होता है आपके insulin में फटा फट से आप answer करेंगे फटा फट से insulin एक protein है peptide hormone है जो कि islets of linger है इसकी beta cells से स्त्रावित होता है इसमें आपके very good अगर आपके answer है C जस्ता present होता है zinc क्या present होता है इसमें zinc present होता है जस्ता ध्यान लखेगा जैसे आप से पूछते हैं vitamin B 12 में कौन से धातू प्रेजंट होती है cobalt ऐसे आप ध्यान लखेंगे insulin में कौन से धातू होती है जस्ता ठीक है 44 का answer बताईए जमने कि इसमें से कौन सा यूग में सही से सुमेलित नहीं है insulin रख्त शर्करा का नेंतरन करता है insulin hormone कौन सा है penial gland जो कि आपके दिमाग में होती है निद्रा का नेंतरन करती है एकदम जैसे आप अंधेरा करेंगे आपको नीन दाती है because of melatonin hormone oxytocin आपके इस्तन गरंथी सा दूद का निसरन करता है आभी हमने last भी पड़ा एकदम सही है oxytocin आपके milk gland से milk को secret करने में help करता है gastrin रक्तचाप का नियमिन करता है gastrin आपके रक्तचाप का नियमिन करता है जी नहीं गलत gastrin क्या है ये भी एक peptide hormone है gastrin कहां होता है amasha में होता है अभी मैंने आपको last भी पिछले questions में पढ़ता है gastrin amasha में होता है जो कि आपके gastrin acid को secret करता है तो gastrin जो है रक्तचाप का नियमिन नहीं करता इसलिए option number D यहाँ पे सही हो जाएगा क्योंकि हमसे पूछा है कौन सा सही सुमेलित नहीं है तो D सही सुमेलित नहीं है रक्तचाप का blood pressure को नियमिन करता है आपके adrenaline adrenaline help करता है जो की adrenaline hormone जो की epinephrine hormone होता है यह help करता है आपके adrenal gland से जो निकलता है ठीक है 45 पे चलते है सही चीज को चुनिए सही सुची से दूसरी सुची को मिला दीजे एक तरफ हॉर्मोन लिखे है testosterone कहां से secret होता है thairoxon कहां से secret होता है और insulin कहां से secret होता है फटा फटते तो मिलाएंगे बहुत तेजी के साथ progesterone कहां से secret होता है आपके progesterone आप क्या जायेगा very good घर भाश है testosterone व्रशन पुरुष पुरुष में जो testies होती है वो किसका स्त्रावन करती है, टेस्टोस्टोरॉन का, थाइरॉक्सिन कहां से हो जाएगा, थाइरोइट से, और इंसुलिन हो जाएगा, अगनाशे से, सब मिला लेंगे, यहाँ पर कूट मिला लेंगे अपना, वेरी गुड, अंसर सब का आ गया होगा, 46 की तरफ चले, 46, अग अगनाश तो अगनाशे में खराबी हो गयी है, किसी कोई patient है उसका अगनाशे वर्क नहीं कर रहा है, अगनाशे मतलए पैंकरियास वर्क नहीं कर रहा है, तो पताइगी क्या होगा, पाचं करियाशadaировать ठीक नहीं रहागी उसकी, ठीक है, इंसुलिन और ग्लुकेगॉन नही साही से काम नहीं कर पाएंगी आपके alpha cells glucagon नहीं बना पाएंगी जो कि blood sugar level को increase करती है hyperglycemic और insulin नहीं बन पाएंगा जो कि beta cells बनाती है जो कि blood sugar level को control करती है लो करती है hypoglycemic ठीक है अगर अगनाशा काम नहीं करेगा बात करें pancreas की तो मैं पहले भी आपको बता चुकी हूँ pancreas mixed gland of the body है and the second largest gland of the body है वनुष्य की शरीर की दूसरी सबसे बड़ी गरंती है आपके अगनाश है सबसे पहली गरंती होती है यकरत liver दूसरी होती है आपके अगनाश है यह mixed gland इसलिए है क्योंकि यह endocrine भी है exocrine भी है अन्ता हिस्तरावी है बाहिर इस्तरावी है इसका मतलब यह किसका secretion करती है hormones का क्योंकि hormones जो है वो direct आपके blood में मिल जाते हैं जाकर के यह जो white white part है यह hormones निकालते हैं और hormones directly blood में अंदर अंदर बहते हैं तो यह anthahister pública है बहिर इसलिए यह बहिर इसलिए है बहिर इसलिए मतलब यह डक्ट में योदो यह डक्ट में अपके क्या बहते हैं बेल में डिर्येट क्या बहते हैं हॉ इसलिए आपके एग्जोक्राइन भी है, बहिर इस्तरावी भी है, बहिर इस्तरावी ग्रंती भी है, that's why यह मिक्स ग्लन्ड अब बोड़ी है, ठीक, अब एक कोशन मेरा है, बताओ थाइरोक्सिन क्या है, थाइरोक्सिन फटाइड, अमिनो आसेट, एस्टर या esters हैं या thyroxin आपके peptides हैं बताइए फटा-फट से आंसर करिए आयोडीन होता है आयोडीन यह हर्मोन होता है thyroxin जो कि thyroid gland से सिक्रेट होता है अगर इसी कमी होती है शरीर में आयोडीन की कमी होती है तो घेंगा नामक रोग होता है और इस thyroid gland को stimulate करता है pitutory gland से निकलने वाला TSH hormone TSH hormone जो होता है Blessed प्यूटरी ग्लेंड के आगे वाले भाग से निकलता है और यह थाइरोड ग्लेंड को बोलता है चलो अपना काम करो चलो थाइरोक्सिन को सिक्रीट करो थाइरोक्सिन को क्यों सिक्रीट करो क्यों सिक्रीट करो क्यों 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 करो क्यों क्यों कि आपके ब्लेड में आयोडी हैं जितने भी enzymes हैं तो protein है तो amino acids है protein है तो क्या है amino acids है तो option number B is correct ध्यान लखिएगा next चलते है question number 48 की तरह बताईए निमलिकित हॉर्मोन में से कौन सा एक isthryling isthryling मतलब female हॉर्मोन है endosterone testosterone estrone यह thyroxine बताई यांसा करेए फड़ा फटेजी के साथ निमलिकित हॉर्मोन से कौन सा एक isthryling हॉर्मोन है endosterone testosterone estrone यह thyroxine that is estrone या फिर आप इसको बोलेंगे estrogen या फिर आप इसको आपको ऐसे भी मिल सकता है लिखा हुआ estrogen ठीक है या फिर estrone यह क्या है female sex hormone है clear 49 number का answer बताईए निमलिकित पर आप विचार किजिए बताईए पहले विचार कर लीजिए यह मानव शरी की दूसरी सबसे बड़े गरंती है मतलब किस की बात हो रही है pancreas की बात हो रही है इसका रस एक प्रकार की कोशिकां से स्त्रावित होता है और इसका मीडियम चारिये होता है कि कोशिकां होती है इसमें alpha का सेल्स, बीटा सेल्स, डेल्टा सेल्स, एफ सेल्स होती हैं कि नहीं होती हैं और जो यह सिक्रीट करता है उससे आपके फूट का मेडियम छारिये बनता है बिल्कुल बनता है इसके रस को पून पाचक रस बोलते हैं बिल्कुल बोलते हैं लाइपेज, अमाइलेज और आपक या आपके पिलिहा, स्पिलिन के गुड़ है? या आपके अगनाश है, पैनक्रिास की गुड़ है या ला अगनाश हैingeni कहा, ऑप्शन बिशान कररें केее क्योंड है? तो आप आप ऑप्शन बिशास को साड चुस्फ लख सकते हैं, ठीक promise लेते कौन सी कला परिवर्दन शील भून की शुषकन से रक्षा करती है भून की बात हो रही है मतलब यहां पर आपके फीटस की बात हो रही है किस की बात हो रही है फीटस की ठीक है फीटस की बात हो रही है शुषकन मतलब सूखने से फीटस आपके जो फीमेल बॉड़ी में जब होता है तो यह एक amniotic sack के अंदर होता है amniotic sack मतलब एक थैली होती है पानी से वो बच्चे को नम बना के रखती है जब pregnancy complete हो जाती है और डिलीवरी होने वाली होती है तब से पहले यह sack ही फटता है यह पानी बोड़ी से भा निकलता है तब ही delivery जल्दी करनी पड़ती है बनना बच्चा क्या होता है सूखने लगता है अंतर यह बच्चे को नम बना के रखती है तो बताई इसका आंसर क्या हो जाएगा उल्व मतलब amniion अपरा पोशिका मतलब alantois जरायू मतलब koreon और पीतक कोश मतलब yokes यही मैं बोल रही थी मैं आपको layers पड़ाऊंगी जो की layers होत amniotic sac जो की amniotic थैली होती है amniotic fluid भरा होता है उसमें उस layer को आपके amniion बोलते हैं यह ब्रून को नम बना के रखता है ब्रून मतलब जो भी fetus है जो भी embryo धीरे धीरे डवलप होता है तो उसके पर पूरी थैली सी बन जाती है ठीक है वो बच्चे को नम बना के रखती है औ कि अगर मदर के पेट पे धका लग रहा है कोई दवाव आ रहा है तो यह उससे बचाती है बच्चे को बहुत जरूरी होती है amniotic sac आपने पड़ा होगा जिसके अंदर बच्चा रहता है ठैली होती है पानी की clear उसको क्या बोलते है आपके amniion यह किस से रक्षा करती है फोसफो लिपिड का example क्या है और बहुलक मतलब आपके polymer के अग्जामपल बताएगे फटा फट से बहुत तेजी के साथ आंसर आना चाहिए मेरे पास बहुत तेजी के साथ हर्मोन क्या है समसे enzyme क्या है तो हर्मोन क्या हो जा एगा होर्मोन है आपके टेस्टोस्ट्रओन enzyme क्या है, lipase phospholipid क्या है, बहूलक क्या है बहूलक मतलब polymer, phospholipid जब मैंने आपको lipids पढ़ाए थे lipids जब पढ़ाए थे, पूरी वीडियो बनाई है lipids के उपर, example बताया था मैंने आपको phospholipid का lecithin बताया था, lecithin आपके phospholipid का example है, and sphinogomyle sphinogomyle आप लोगी मैं समझेगा कि TGT में कुछ हवा में आपसे पूछ लेंगे पूछ भी लेंगे, हवा में तो PGT LT वाले तो ध्यान रखे बहुत अच्छे से, और lab assistant और RPSC सभी phospholipid के example, lecithin and आपके sphinogomyle और glycolipid के example मैंने आपको polythene, polythene तो आपके polymer है, बहुलक है, जैसे आपके protein क्या है, polymer है, hetero polymer है, तो answer मिला लेंगे अब आप, कूट मिला लेंगे अब आप, आराम से मिला लेंगे, तो यह था आज की वीडियो का last question student, चलिए फिर मिलते हैं, अब बताइए आप लोग, like, subscribe and share करके, कि वीडियो आप कैसे थे, और अपना comment section में comment जरूर करिएगा, thank you so much guys, next video मिलेंगे, next topic के साथ, अपना ध्यान रखिए, and always support women empowerment, हमेशा उसको support करते रहिए, और साब अपना ध्यान रखेंगे, okay, so bye guys